हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए लाप्लास इनवर्स लेके आया हूं और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लाप्लास इनवर्स के। तो ये क्वेश्चन लगभग पांच से दस नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। इससे पहला लेक्चर मैंने लाप्लास बताया है, उसमें भी लगभग पच्चीस क्वेश्चन कराए हैं विद फॉर्मूला के। जैसे आज कराऊंगा, पहले फॉर्मूला बताऊंगा, फिर उस पर बेस्ड दो तीन एग्जाम्पल दूंगा। तो उम्मीद करता हूं ये लेक्चर भी आपको जरूर पसंद आएगा। चलिए सबसे पहले हम निकालेंगे Laplace inverse one upon P की पावर एन प्लस वन का। इसका होता है t की power n upon factorial n। इसका मतलब है p की पावर यहां जितनी होंगी उससे एक एक कम में आंसर आएगा। जैसे अगर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं Laplace inverse one upon P four, तो जब यहां चार है तो t की पावर यहां कितनी होगी, थ्री अपॉन फैक्टोरियल थ्री। इसे आप खोलना जानते हैं, सिक्स होगा इसका मान। ऐसे ही Laplace inverse one upon P की पावर टेन लिखूं यहां, तो आप लिख देंगे t की power nine upon factorial nine. अगर मैं यहां मात्र ऐसे लिखता तब आप क्या करते, तो यहां कितना है बोलिए, एक है, p की पावर एक, उससे भी यहां कम करेंगे तो कितना आएगा, वन बनेगा। जब एक कम हो जाएगी पावर जितनी यहां है उससे और एक कम करते हैं यहां पर, तो यहां हो जाएगा वन अपॉन पी का मान एक। क्यों? क्योंकि लाप्लास वन की वैल्यू होती है ये, और बता देता हूं आपको वन अपॉन पी, इसे इधर ले गई हम तो Laplace inverse one upon P का मान क्या बन जाता है, वन। अगर आप यहां टेन कर दोगे तो टेन आ जाएगा, वन हंड्रेड टेन कर दोगे तो वन हंड्रेड टेन आ जाएगा। तो ये बातें आपको जरूर समझनी है, ठीक है। आइए ये फैक्टोरियल की जगह पे अगर हम गामा लिखें, गामा कब लिखते हैं, जब n की वैल्यू रेशनल नंबर में हो। रेशनल नंबर तो आप जानते हैं, जैसे एक बट्टे दो, तीन बट्टे दो, फाइव बाई टू, ठीक। आइए तो मैं एक और अब ले रहा हूं formula Laplace inverse one upon, यहां मैंने n रखा है, अब के मैं m रख रहा हूं यहां पर, तो ये हो जाएगा t की power m upon gamma m। अब के मैंने यहां गामा रख दिया, यहां फैक्टोरियल था और यहां क्या हो गया गामा। जैसे मैं निकाल रहा हूं Laplace inverse one upon P की पावर थ्री बाई टू, यहां गामा एम प्लस वन आता है, ये गलती कर दी मैंने। चलिए तो यहां रखेंगे तो एक कम करेंगे, यहां पर जितना यहां है वहां उससे एक कम, तो यहां अंडर रूट टी होगा, लेकिन गामा जितना यहां लिखता है उतना ही यहां होता है गामा थ्री बाई टू। इसे आप खोल लीजिए, under root T upon one upon two under root pi, two ऊपर पहुंच गया under root T upon pi. एक और क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है यहां पर, Laplace inverse one upon under root P का क्या होगा। यहां पी की पावर कितनी है, आधी, तो आधी एक कम करोगे क्योंकि जितनी है उससे एक कम करते हैं, तो इसमें से आधी में से एक कम करोगे तो माइनस की आधी अपॉन जितना यहां है उतना ही लिखते हैं गामा में, गामा हाफ, पी की पावर माइनस हाफ अपॉन इसकी वैल्यू होती है अंडर रूट पाई। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं अंडर रूट पाई टी।
यहां तक कोई परेशानी? आइए एक और क्वेश्चन ले रहा हूं बस, Laplace inverse one upon p under root p। इसका मतलब ये ही है कि लाप्लास इनवर्स पी की पावर थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू का मैं निकाल चुका हूं, कितना आंसर आएगा two under root t upon pi. जितनी यहां पावर होती है उससे एक कम तो आधी रह जाएगी, और इसको खोलेंगे तो यही आंसर आता है। तो ये छोटी सी लाइन आपको क्लियर समझ में आ गई होगी, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन अब हम लेके आ रहे हैं, Laplace inverse one upon p minus a. जितना यहां होता है उतना ही यहां पावर में आ जाता है, माइनस होगा तो प्लस आएगा, और अगर यहां प्लस होता p plus ए तो ये माइनस में आता माइनस के ए टी। एक एग्जाम्पल देखिए, Laplace inverse one upon p minus four, तो ये e की power four t. Laplace inverse one upon p plus under root three होता तो ये e की power minus under root three t. Laplace inverse one upon p plus seven होता तो e की पावर माइनस सेवन टी। यहां तक कोई परेशानी आपको? फॉर्मूला बेस्ड ही बता रहा हूं, कोई अलग बात नहीं है। अगला फॉर्मूला देखिए, Laplace inverse one upon p square plus a square, इसका आंसर होता है sine a t upon a, क्योंकि ए यहां होता था वो ए यहां आ गया। अगर आप कोई क्वेश्चन ले ऐसे पी स्क्वायर प्लस थ्री, अब इसे हम कैसे करेंगे? इसका मतलब ये क्या है, ये बन गया one upon p square plus under root three का स्क्वायर, तो इसका आंसर बन गया one upon under root three sine under root three t. एक और लेते हैं Laplace inverse one upon p square plus sixteen, तो ये किसका स्क्वायर है, फोर का, तो इसका आंसर आ गया one upon four sine four t. एक बात बताइए, ये मैंने डिफाइन करके तो आपको दिखाया नहीं कि ये होता है, ना ही ये डिफाइन करके दिखाए, फिर आपको तो मैं रटा रहा हूं क्योंकि यहां ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चल रहे हैं, यहां डिफाइन नहीं कर सकता मैं, इसीलिए आपको सर्च करना है Laplace inverse BSc math Aligarh, तो पूरा लाप्लास इनवर्स निकल के आ जाएगा, पूरे आर्टिकल विद थ्योरम प्रूफ करके दिखाई है कि ये आखिर आता कैसे है, और तब वहां कई कई एग्जाम्पल बताए हैं कि वही उसी समय उसी वीडियो में सब कुछ याद हो जाएगा, आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो बस आपको सर्च करना है Laplace inverse BSc maths Aligarh, अर्थात कोई भी टॉपिक आप सर्च करें उसके साथ चैनल का नाम जोड़ दें, अगर वो टॉपिक मैंने डाला है तो सबसे ऊपर निकल के आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो अब अगला फॉर्मूला देखते हैं, Laplace inverse one upon p square minus आ जाए यहां तो क्या करोगे, तो ये one upon a sine hyperbolic a t का होता है। एक एग्जाम्पल लेते हैं Laplace inverse p square minus four, तो ये टू का स्क्वायर है, तो one upon two sine hyperbolic two t. Laplace inverse one upon p square minus under root three, केवल थ्री लिखिए, तो ये बनेगा किसका, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर। तो आप यहां लिखेंगे one upon under root three sine hyperbolic under root three t. आइए अब हम आपको कॉस में बता रहे हैं, Laplace inverse p upon p square plus a square, ये होता है कॉस ए टी का। कोई एग्जाम्पल लेते हैं, p upon p square plus four, ये किसका स्क्वायर है, टू का, तो ये बन गया cos two t. Laplace inverse p upon p square plus one, ये हो गया कॉस टी का। Laplace inverse p upon p square plus five, ये किसका हो गया बताइए, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर है, तो ये बन गया cos under root five t. आइए अब एक फॉर्मूला हम माइनस में लेते हैं, p upon p square minus a square हो तो ये कॉस हाइपरबोलिक ए टी बन जाता है। तो ये बन गया Laplace inverse p upon p square minus twenty five, तो ये किसका स्क्वायर है, फाइव का, तो ये हो गया कॉस हाइपरबोलिक फाइव टी। एक और लेते हैं p upon p square minus two, तो ये अंडर रूट टू का स्क्वायर है, तो cos hyperbolic under root two t. यहां तक शायद आपको कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं, Laplace inverse one upon p four plus one upon p plus under root three minus one upon p square minus four plus p upon p square plus के नाइन। इसका कितना होगा, जितना यहां है उससे एक कम होती है पावर और उतना ही होता है फैक्टोरियल में। ये माइनस में है प्लस में है तो क्या आएगा यहां, e की power minus under root three t. ये टू का स्क्वायर है, ऊपर p है नहीं तो साइन का बन गया टू का स्क्वायर, तो minus one upon two sine hyperbolic two t. आप मैच कर लेना, ये बन गया कॉस थ्री टी का। अब एक क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं, ये आपको करके लाना है। Laplace inverse one upon under root p plus p की power five by two minus one upon p plus four plus के p upon p square minus के twenty five plus one upon p square plus sixteen minus one upon p square minus nine. ये क्वेश्चन आप कर लेंगे तो समझ लीजिए आपने सारा पूरा पढ़ लिया अच्छी तरीका से। मेरा मेन मकसद है आपको ये फॉर्मूला दोबारा से रिपीट कराना विद एग्जाम्पल, कि जब आप एग्जाम देने जाओ तो भूलो ना किसी भी कीमत पर, ठीक है। चलिए तो अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आगे का नजारा देखिए। अब जो आएगा फॉर्मूला आपको ऐसा आएगा, Laplace inverse f p minus a. इसका आप इनवर्स कैसे निकालेंगे, सबसे पहले इसको बाहर निकालते हैं ऐसे, e की पावर ए टी, फिर लाप्लास इनवर्स ए को हटा देते हैं, क्या बचता है एफ पी, और इसका तो आप जानते हैं e की पावर ए टी और ये क्या होता है एफ टी। अगर यहां प्लस का साइन होता तो यहां माइनस आ जाता, बस, और ऐसी कोई बात है नहीं। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, Laplace inverse one upon p minus four की पावर फोर, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस फोर को बाहर निकालेंगे, e की पावर फोर टी, फिर लाप्लास इनवर्स इस टोटल को p कहेंगे, वन अपॉन पी फोर, और इसका आंसर e की पावर फोर टी, और ये बन गया t cube upon factorial three. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, Laplace inverse one upon p minus one की पावर थ्री बाई टू। पहले इस वन को बाहर निकालेंगे, e की पावर एक टी है one t, Laplace inverse one upon p की पावर थ्री बाई टू। इसका हम जानते हैं e की पावर t, ऊपर एक कम होता है, आधा रह गया, नीचे ज्यों की त्यों गामा में। ये जब रेशनल नंबर होते हैं तो गामा में लिखते हैं, तो e की पावर t और ये अंडर रूट t upon इसे खोलोगे एक बटे दो अंडर रूट पाई, टू ऊपर पहुंच गया, टू ई की power t under root t upon pi. एक और लेते हैं हम Laplace inverse one upon p plus four, चलिए यहां कुछ चेंज कर देते हैं, p plus seven की पावर सिक्स, सेवन को बाहर निकालोगे माइनस के सेवन टी लाप्लास इनवर्स, क्या बचा वन अपॉन पी सिक्स, तो e की पावर माइनस सेवन टी, इसका बन गया t five upon factorial five, e की power minus seven t, t five upon ये एक सौ बीस होता है, फैक्टोरियल तो स्वाभाविक है आप जानते ही होंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन क्लियर हो गए। आइए अगला टाइप बताते हैं। अगर अब ऐसे क्वेश्चन दे रखा हो e की power minus A P into कोई फंक्शन p में हो, तो इसका आंसर आप कैसे निकालेंगे। मान लीजिए इसका आंसर जी टी है, तो सबसे पहले आपको निकालना होगा इसका एफ पी का, और ये आंसर हो गया एफ टी। तब आप लिखेंगे जी टी बराबर एफ, यहां जो आंसर आए उस टी में से इसको माइनस करते हैं पी के कोफिशिएंट को, टी माइनस ए, और यहां लिखते हैं t is greater than a, यहां zero, t is less than a। इसका एक आंसर और है, इस f t minus a union, इसको घटाते हैं फिर टी माइनस ए, यहां यूनियन की जगह पर एच भी लिखा होता है। अब मैं एग्जाम्पल दूंगा तब समझ में आएगा। आइए एक एग्जाम्पल बता रहे हैं, लाप्लास इनवर्स ई की power minus a p into p upon p square plus w square. तो इसको छोड़कर एपी को, एपी को छोड़कर बाकी टोटल यहां एफपी होगा। इसका मतलब मैं यही लिखे देता हूं, सबसे पहले Laplace inverse F P, F P की जगह पे क्या है p upon p square plus w square. अब इसका तो हो गया कॉस डब्ल्यू टी, ये आंसर आ गया आपका एफ टी। अब जी टी बराबर क्या होगा, क्योंकि जी टी को ही लिखेंगे आंसर में, तो जितना यहां है कॉस डब्ल्यू टी, अब टी आ गया। देखो टी में से पी का कोफिशिएंट माइनस हो रहा था, यहां पी का कोफिशिएंट ए है, टी माइनस ए, आप लिखेंगे t is greater than a, zero t is less than a, ये आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का। ये आंसर है जीटी में। जीटी की जगह पर कैपिटल एफ टी भी लिख सकते हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल ले रहा हूं, लाप्लास इनवर्स ई की power minus two p pi by three upon p यहां ले लो और पी स्क्वायर प्लस वन। अब इस ई के वाले फंक्शन को छोड़कर बाकी एफ पी होगा, तो यहां एफ पी क्या है, p upon p square plus one. तो सबसे पहले Laplace inverse p upon p square plus one का निकालेंगे, ये हो गया कॉस टी और इसे आप एफ टी कहेंगे इसकी तरह, और इसका आंसर मैं कैपिटल एफ टी से सजा रहा हूं ऐसे। तो जो आंसर आया है कॉस टी माइनस पी का कोफिशिएंट है two pi by three, two pi by three, तो यही लिखेंगे t is greater than two pi by three, zero t is less than two pi by three. इसका आंसर दूसरे तरीका से भी लिख सकते हैं, cos t minus two pi by three, यहां यूनियन लगा सकते हैं या एच, एच लगा रहा हूं और इसको घटाते हैं टी में से, t minus two pi by three. इस क्वेश्चन का आंसर ये भी है, यहां यू लगा दोगे तो भी है, इसे हटा दोगे तो ये केवल ऊपर वाला भी इसका आंसर है। और देखो डिटेल में आपको जानना हो तो आप जो सब्जेक्टिव है वहां देखिए, यहां तो मैं बस तुम्हें ताजा जानकारी करा रहा हूं कि अगर आप भूल गए हो तो फटाफट फटाफट repeat with formula with example के करते चले जाएं, ठीक है।